हेलो बच्चों, कैसे हैं आप, क्या हालचाल आपके? ये जो बात अभी मैं करने वाला हूँ, ये बात हमारे CMA foundation, CMA inter 1, CMA inter 2 और cma final के जो बच्चे हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और आप सबको मेरे बच्चे टिल द एंड वीडियो देखना होगा। जो अल्टीमेट मेरा आपके लिए नोटिफिकेशन है, इसको प्रॉपर तरीके से समझने के लिए कि ये क्या है। मैं आपको बता दूं कि अभी इंस्टीट्यूट ने जो एमटीपी रिलीज किया है, कल रात को ही रिलीज किया था, उसमें अगर हम देखें तो कई तरीके के दिमाग में सवाल उठने जरूरी हैं और खासकर वो सवाल उठेंगे हमारे cma inter ग्रुप 2 और फाइनल वाले बच्चों को लेकर कि आपकी स्ट्रेटेजी एमटीपी को देखकर क्या होनी चाहिए। पर बच्चे, इन्हीं सारी बातों का जवाब देने के लिए मैं आपके साथ लाइव जुड़ रहा हूं और वो लाइव आपका cma inter ग्रुप 1 का जो एमटीपी का डिस्कशन होगा, एमटीपी को देखते हुए हमारी तैयारी कैसी होनी चाहिए, एग्जाम में जो क्वेश्चन का पैटर्न होने वाला है वो कैसा होने वाला है, कौन-कौन से चैप्टर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, इन्हीं सारी बातों का प्रॉपर डिस्कशन करने के लिए cma inter ग्रुप 1 वाले बच्चों से टेंथ दिसंबर यानी कि आज ही 5:30 पीएम शाम को आपके साथ लाइव जुड़ूंगा। जो भी सवाल आपके दिमाग में उठते हैं आप वो मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको पूरी कोशिश करूंगा कि हर एक बच्चे के सवाल का रिप्लाई करूं। लेकिन ये सेशन बड़ा ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज से कुछ दिनों के बाद मेरे बच्चे आपके एग्जाम शुरू होने वाले हैं। क्या पैटर्न ऑफ स्ट्रेटेजी, स्ट्रेटेजी आपकी होनी चाहिए, कैसे तैयारी को अब आगे बढ़ाना चाहिए, उन सब के बारे में यहाँ पर डिस्कशन करूंगा। cma inter ग्रुप 2 वाले बच्चे, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इनके जो एमटीपी उन्होंने रिलीज किया है इसमें दो ऐसे क्वेश्चंस डाले हैं जो प्रोविजंस आज से 2-3 साल पहले खत्म हो चुका है। इंस्टीट्यूट ने अपने स्टडी मटेरियल में उस प्रोविजन को रखा हुआ है, लेकिन होता है ना कि यार मैं अभी जो अपडेटेड प्रोविजन है उसको पढ़ूं कि पहले वाला पढ़ूं। इन सारी बातों का जवाब देने के लिए आपको एग्जैक्टली एग्जाम में क्या करना है, अगर डिटो वैसा ही क्वेश्चन आ जाए जो मैंने अपने स्रोतों से, अपने लोगों से मैंने पता किया है कि आपको ये फॉलो करना चाहिए, इन सारी बातों का डिस्कशन करने के लिए आपके साथ मैं ट्वेल्थ दिसंबर यानी कि मंडे को मेरे बच्चे 5:30 डॉट आपको ज्वाइन करूंगा लाइव अपने चैनल पे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उस पे जाके अपने आप को क्लिक करके जिस सेशन में भी आए आप अपने आप को नोटिफाई कीजिए, या फिर जो कमेंट बॉक्स है, कमेंट बॉक्स में मैं उसको पिन कर दूंगा, उस पर भी क्लिक करके आप अपने आप को नोटिफाई कर सकते हैं। अटेंड करना बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये बात आप समझे इस बात को। एंड cma final जो सीएफआर के बच्चे मेरे हैं, जो सेवनटीन पेपर नंबर आपका थर्टीन दिसंबर को सिक्स पीएम, थर्टीन दिसंबर यानी कि ट्यूसडे को सिक्स पीएम आपको ज्वाइन करूंगा लाइव अपने चैनल पे। आपके पेपर में क्या उन्होंने किया है, और उससे हमें अपनी जो तैयारी है उसको क्या थोड़ा सा मोल्ड करना चाहिए, या फिर अपना जो फोकस्ड हमारा है, जो जिस तरीके से हमने तैयारी की है वही करना चाहिए। खासकर वो बच्चे जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं उनका पैटर्न ऑफ स्टडी क्या होगा, रिवीजन कैसे किया जाएगा, क्या चीज़ें और बन सकती है जिस पे हमें ध्यान देना चाहिए एग्जाम में जाने के पहले। इन सारी बातों का मेरे बच्चे डिस्कशन करने के लिए आपके साथ लाइव जुड़ रहा हूँ। अगर कोई और भी सवाल आपके दिमाग में उठता है, कोई और चीज़ें, तो आप कमेंट बॉक्स में भी डाल दीजिए, उन सवालों को भी मैं उठाने की कोशिश करूंगा अपने उस लाइव सेशन के अंदर में। अगर वो सवाल जेन्युइन नजर आते हैं तो फिलहाल इसके लिए नोटिफाई कीजिए। मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने नोटिफिकेशन का आपको नोटिफाई करने का ऑप्शन वहाँ पे दे दिया है, कमेंट सेक्शन में मैंने पिन कर दिया है, या इस वीडियो के एंड में आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, आप उस पर भी क्लिक करके अपने आप को नोटिफाई कर सकते हैं। अगर और भी कोई डाउट आपके दिमाग में है तो कमेंट करें वीडियो पे, मैं उसका भी जवाब दूंगा। चलिए लाइव मेरे साथ ज्वाइन करेंगे बच्चे अपने सेशन के लिए और अपनी तैयारी को बेहतर करेंगे। All the best, thank you, thank you बच्चों, थैंक यू।